आज ये निश्चित हो गया है कि ये बालक कृष्ण स्वयम नारायन ही है तब आप तो क्या सारी स्रिष्टी में ऐसा कोई नहीं जिसमें उनका वद करने की शक्ति हो इसलिए कहता हूं अभी समय है शत्रता छोड़कर उनकी शर्ण में चले जाईए इसी में आपका कल्यान है वो परम दयालों है आपको ख्षमा कर देंगे उस दिन तुम हमें अमर और अजय बना रहे थे और आज आज हमें दया की भीक मांगने को कह रहे हो उस दिन भी सत्य कहा था और आज भी सत्य कह रहा हूं माराज यदि ये धनुश यज्य पूल हो जाता तो आप मिश्च यही और अमर हो जाते पन तो आप उस धन्युश की रक्षा नहीं कर सके इसलिए अब अपने प्राणों की रक्षा कीजिए मैं ब्राह्मन होते हुए भी आपके शीरिचर्णों में शीष नवाकर आपके भले के लिए प्रार्थना करता हूं इसे सुईकार करें इसी में आपका मंगल है मेरी राजभक्ति पर संदेह ना करें शुम्दक दिकार है तुम पर और तुम्हारी राजभक्ति पर जिसकंस ने इंद्र को पराजित करके उसकी अम्रावती पर अपना जंड़ा लहरा दिया तीनों लोक में जिस कंस को कोई परास नहीं कर सका उस महावली कंस को तुम अपने ही हाथों अपनी हास्विकार करने को कह रहे हो याद रखाओ कंस मर सकता है हार नहीं सकता यदि आप अपना मंगल चाहते हैं तो कृष्ण की हत्या का विचार मन से निकाल कर क्या मैं उसके चड़नों में बैठ कर क्षमा प्रार्थना करूं उसके सामने गिरगडा कर अपने प्राणों की भीख मांगू अश्य यही कीजिए मैंने उस दुन कहा था कि मेरे गुरुदेव ने मुझे इस पश्च सब्दों में बताया था कि धनुष यग्यपूल होने से पूर्व यदि धनुष तूट गया तो यह जमान की मित्क्य हो कि ऊपको कि इसन की फध्या में कोई संदेव है मुझे विश्च्वास है कि रीकिन की फ्थ्या हो ही नहीं सकती तुम भी इतनी जल्दी बदल जांगे यह हम नहीं जानते थे इसने की हद्ध्या के लिए यह तुमारी ही योजना थी कि धनुष यग्यके उतसाव का बहाना क करके उसे मत्हुरा बुलाया जाए जहां उसका वद्ध सरलता से हो सकता है फिर आज परसा परट कैसे घया सच सच बताओ कि तुम हमारे आदमी हो यह शत्रु के तुम्हारी विजय चाहते हो यह शत्रु की मैं आपका ही सेवक हूं महराज और हिर्देश से आपकी ही मंगल काम करता हूं इसलिए मैंने उस तिन ये योजना भी बनाई थी और इसलिए आज यह कह रहा हूं कि यदि आप अपना मंगल चाहते हैं तो कृष्ण की हत्या का विचार मंद से निकाल दीजिए